गतरात्री खुश्यारपूर के गाउं खानपूर के नजदीक कुछ हग्यात लोगों ने बलविंदर उर्फ पपी निवासे भगतनगर की तेज़ार हत्यारों से बार कर हत्या कर दिया और शब को खानपूर के चों में ले जाकर फेक दिया और बाद में शब को आग के हवाले कर दिया जबकि पुलिस ने मौके पर पहुंच कर जान शुरू की जियासपी हरविंदर सिंग डली ने बताया कि बलविंदर उर्फ पपी देव शाम हुश्यारपूर से खानपूर की तरफ अपने मोटर साइकल पर जा रहा था कि अचानक किसी अग्यात लोगों ने उस पर हम कर उसे घायल कर दिया जिससे उसकी मौके पर ही मौध होगी और बाद में चोके नजदीक प्लाट में फेक कर उसके शव को आग के हवाले कर दिया मौके पर कुछ मिर्ची के निशान मिले हैं जिससे अनुमान लगाया जा रहा है कि हमलावरों ने घटना को गुमरा करने के पुलिस को शक है कि वारदात को किसी पहचान वाले ने अन्जाम दिया है वहीं अलग-अलग पहलों पर भी जाच की जा रही है बलविंदर सिंग के भाई राजकुमार के अंसार बलविंदर सिंग काफी समय से अपनी पतनी और बच्चों को छोड़ कर गाउं खानपूर मे लेब इन रिलेशन के तौर पर उसी के घर रहता था और उसने अपनी पहली पतनी और बच्चों के साथ कम ही रिष्टा रखा हुआ था बलविंदर सिंग के भाई राजकुमार के अंसार बलविंदर सिंग काफी समय से अपनी पतनी और बच्चों को छोड़ कर गाउं खान पूरमें लीविन रिलेशन के तौर पर उसी के घर रहता था उसनि अपनी पहली पतनी और बच्चों के साथ कम ही रिष्टा रखा हुआ था हमें पूरा शक है कि जिस महिला के साथ बलबिंद्र लीविन रिलेशन में रहता था उन्होंने ही उसके भाई को बेहरमी से माल दिया है तेल पागे साड़ है गया सी टाकते निशान भी सिगे इधन ताव का सियाफ है नंबर मेडन में तेंसो दो दो सो एका ईपी सी जार्जी करके एवली तब ती शुरु बहर देती है उमीद है बहुत जल्दी है इना देज़े लिदोशी है कि उननों गरिफ्तार करके प्रामिट जार्ज में क्या है जो यह पक्टी था वो खानपूर में रहता था इसका वहाँ अपना गर था या क्या को निजाई से बन की बात भी है आज़ा देज़े लेशन शिप में बो रह रह रहा था वहां बहां तो उनके एक ही गर में जो उनका दोस्तार उसकी हुश्यारपुर से अजार टीवी न्यूज के लिए सुनील लखा की रिपोर्ट